और ये हमारे लिए भगवान जैसे हैं, पहले तो ना लागो ले में या बलागे लाग ले, बहुत संगर्स करके यहां तक मेरे मा भब पढ़ाएं, और मम्मी घर में है, घर में मजदूर हुदूर का काम करती थी, आज उसका रंग फल बहुत अच्छा लगा है, लोगों के व साथ-साथ ममी पापा को बहुत बड़ा धन्यवाद है, योगदान है, दुनिया में मा से बड़ा योधा कोई नहीं होता है, और ऐसे में जब कोई बच्चे पढ़ाई करते हैं, तो मा का सपोर्ट सबसे जादा होता है, उनकी मा यही सोचती है कि आखर उनका बच्चा किस उनका नाम रोशन करेगा, देखें फिलहाल हमारे साथ एक माता है, उनके साथ उनके बच्चे है, जिन्हें आज चमपई सोरे ने निउक्ती पत्र दिया है, बाच्वीत करेंगे और इनसे जानेंगे कि आखर कैसा महसूस हो रहा है, लेकिन अभियर्ती से बात करने से पहले मैं उनकी माताजी से बात करूँगी, उनसे जानूँगी कि आखर इनका संघर्स ये देखी है, कैसा लगा और आज जब न्यूपती पत्र मिला है इन्हें तो कैसा महसूस हो रहा है, कैसा लग रहा है आज आज आपके बच्चे को न्यूपती पत्र मिला है, देखें कितना स संगहर्स था बहुत सुंदर और ये बताईय कि कितना देर इक पड़ते थे कि बड़ते लिए बड़ी देर तो बड़ी महनत कर ले कुन लगता था ले अब बड़ी महनत करके बढ़े लिए अब निकई लिए सब्सक्राइब बढ़ा है कि बेटे भी हमारे साथ मौझूद है ममी का कहना है कि बीच में थोड़ा सा इनको लग रहा था कि आपको न्यूकती नहीं मिलेगी फिर आज जब न्यूकती मिली तो ममी बहुत खुश है बोल भी नहीं पा रही है मैं कह सकती हूं कैसा लग रहा है कहीं में बहुत अच्छा लग रहा है और आज मैं चंपाइस वर्म से धन्यावाद देना चाहूंगा कि हम लोगों को यह नीकती बहुत जल्दी दिये सबसे पहले मैं यह बताओं कि मेरा नाम अरुन कुमार राम्या और मैं बोकारो डिस्टिक्स से हूं आज हम लोग बहु वर्कर हैं बाहर में मुंबे दिल्ली में काम करते हैं और टावर लाइन में बैसिकली और मम्मी घर में है घर में मजदूर हुदूर के काम करती थी आज उसका रंग फल बहुत अच्छा लगा है मिला है और वाकई मैं अपना कुसिस करूंगा कि अपना युगदान में ऑनको सपोर्ट किया है मम्मी को क्या संदेश दी ज någon कौन के बहुत च्छा है इन्होने काम किया लगतार यह पढ़ाई कर रहे थो और ऐसे में आज मम्मी का ये आशिरवाद ले रहे हैं आज आपका अशिरवाद ली एसे हमेशा लेते होंगे आज खास दिन है क्या कहिएगा अपने बेटे को कि असिर्वाद दे रही है हमेशा के लिए खुश्च में हुआ है प्लस टूट चलिए आगे क्या सपना है यह पते ही सैलरी जब आएगा पहला मम्मी को क्या दीजेगा पापा को क्या दीजेगा भाई बहन है उन्हें क्या दीजेगा बिल्कुल यह तो सोचनी वाली बात है ब पपापा को नहीं आप आपका कमी कर रहा है पर आप जहांब है आप वीडियो देखके हमें आपको धन्यवाद आप का पैरस्पर्स करना चाओंगा आज हमें बहुत खुश मिल रहा है अफी के वजह से वो बाहर मज़़ूरी करें आप ही के वज़े से वह बाहर है ताकि आप अच्छे से पढ़ाई कर लें हमारे यह सिस्मा मम्मी पापा के वज़े से ही सब कुछ हुआ है वो तो पढ़े लिखे नहीं है पर हम लोगों को पढ़ा लिखा कि अच्छा सा युग जान बना दिये बहुत अच्छा लग रहा है अपनी माता जी को संदेश दे रहे हैं कि माता के बिना ये कुछ नहीं कर पाते माता लगतार इन्हें सपोर्ट कर रही थी साथ इनका यही कहना है कि इनके जो पिता जी है वो बाहर मजदूरी करते हैं इनकी जो मम्मी है वो इनके छेत्र यानि कि बोकारों में ही मजदूरी कर ताकि दो पैसे घर पर आए और ये पढ़ाई कर सके अब इनका कहना है कि जब फर्स्ट सैलरी इनका आएगा तो ये माता पिता और इनके जो भाई बहने उन्हें सबसे पहले गिफ्ट देंगे और उन्हें धन्यवाद करें खलाल मुझो और सायोगी राजबलब को दे इजाज़त नमस्कार पांच राजजी एक सट सहर एक सो पचास प्रोजेक्ट और एक वस्तू विहार नई सोच निया घर बनाए रखिये अपना प्यार सेवा में है वस्तू विहार कर दो अबस्तू राज़ पूझी उया है कर दो भाज़ कर दो पांच वेस्तू जबस्तू झाबदेज़ कर दो दो उंटाश बस्तू बस्तू कर दो एक सबस्तू प्रणया कर दो पिंदा़ में हैं